हेलो फ्रेंड वेलकम टू मैं चानल जैसे पिछले वीडियो में मैंने सिंपल ब्लाउस की कटिंग अपलोड की थी अब इसकी स्टिचिंग देखते हैं तो यह फोर टक्स ब्लाउस है हमारा तभी इसके उपर हमने यह टक्स का मार्क किया है अब इसको पहले हम टक्स लगाते ह हैं पहले हम एक साइड का टक्स लगाते हैं जैसे यह मार्किंग किया है हमने यहां पर तो यह टक्स लगाते हैं कि अब इसके बाद यह जो है दूसरा टक्स इसको हम जैसे यह बड़ा टक्स होता है अब यह जो होते हैं यह आधा-धा इंच के होते हैं इस तरह से इसको हमें कि यहाँ पर आधा इंच का टक्स देना है तीसरा जो डक्स होता है यह अर्मूल का होता है यह अर्मूल में यह डक्स देंगे और चोथा इस साइड से जैसे काज बटन पेटी होती ही लगाते हैं हम उस साइड से यह टक्स आता है तो यह फोर्टक्स के इस तरह सी फोर्टक्स आएगए हमारे अब दूसरा जो है दूसरा पांट जो है जो हमने इसके उपर मार्किंग लगाई है हम इसी तरह सी यह टक्स लगाते हैं जैसे इसके उपर हमने यह जब 4 टक्स लगाया है, तो हम इसके उपर भी इसी तरह से यह टक्स लगाते हैं, जैसे हमने यह दोनों साइड में टक्स लगाया है, अब हम इसको क्रॉस पट्टी जोइन करेंगे, तो क्रॉस पट्टी का क्या इससे करते हैं, जैसे इस तरह से यह हमारे अब यह दो क्रॉस पट्टी लिए है हमने तो एक साइड इस तरह से रखेंगे और दूसरी साइड जो है यह इस तरह से रखते हैं अब तीनों को हम इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगाते हैं कि इसके उपर हम सीधी सिलाई लगाएंगे अब कर दो कर दो कि एक्स्ट्रा जो पट्टी है उसको हम कट करते हैं कि यह उल्टी साइड में भी इस तरह से आएगा और यह सीधी साइड में भी इस तरह से आएगा हमने इसको यह क्रॉस पट्टी जोइन की है जो नीचे का पार्ट है जैसे इसको हम फोल्ड करके लगाते हैं तो इसको हम बाद में लगाते हैं पहले हम बैक सेड यानि कि दूसरी साइड में भी इसी तरह से हम क्रॉस पट्टी लगाते हैं अब यहाँ पे हमने यह बैक साइड लिए हैं बैक साइड में यहाँ पे यहाँ पे हम पट्टी लगाएंगे जैसे यह देड़ इंच की पट्टी हमने लिए हैं सीधी साइड से लगा के फिर इसको एक बार फोल्ड करके फिर हम इसको पल्टी करेंगे बैक सइड में हमने इसको पट्टी जोएन की है अब जो फ्रंट सैड है हम इसके उपर रखते हैं और यहाँ पर जो आर्मूल की सैड होती है यहाँ पर हम इसको चेक करेंगे तो यह क्रॉस पट्टी वाला जादा होगा तो इसको हम थोड़ा सब कट करेंगे इस तरह से तो यह थोड़ा सा जादा है तो यह सिलाई में चला जाएगा तो यहाँ पर हम अभी इसको जोइन करेगे अभी हम क्रॉस पट्टी को इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पर यह अंदर की तरफ लेके इसको फोल्ड इसके उपर हम सिलाई लगाते हैं कर दो कर दो तो अब इसको इस तरह से इसका हम उल्टा करेंगे तो यहाँ पर यह इस तरह से क्रॉस पट्टी आती है कि दूसरी साइड भी हम इसी तरह से तैयार कर लेते हैं दोनों साइड हमने तैयार की हैं जैसे के दोनों साइड में हमने ये क्रॉस पट्टी लगाई है अब इसके उपर हम बटन पट्टी लगाते हैं जब हम बटन पट्टी लगाएंगे तो हम उल्टी साइड में इसको इस तरह से लगाते हैं जैसे यहां पर आधा इंच उपर की साइड से लेकि इसको हम इस तरह से फोल्ड करते हैं और इसके उपर हम सिलाय लगाएंगे अब इसको में इस तरह से फोल्ड करके इसके उपर हम सिलाय लगाते हैं अब दो कि एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको कट करेंगे फिर इसको सीधी साइड लेके यहां पर क्यूंकि यह एक्स्ट्रा पट्टी होती है इसको फोल्ड करके फिर यह जो सिलाय हमने लगाई है इसके उपर हम फोल्ड करके इसके उपर हम सिलाय लगाते हैं कि यह हमने बटन पट्टी लगाई है अब हमने यह बटन पट्टी लगाई है अब यहां पर हम दूसरे से भी हम पट्टी लगाते हैं तो इसको हमें सीधी साइड में लगाने पड़ती है तो इसको भी हम आदा इंच इस तरह से फोल्ड करके यहां पर इसके उपर हम सिलाय लगाते हैं है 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 एक्राइब पट्टी है उसको हम कर्ट करते हैं इस तरह से इसको फोल्ड करके यहां पर हम यहां पर एक सिलाय लगाते हैं अब इसको इस तरह से फोल्ड करके इसके उपर हम सिलाय लगाते हैं इस से इसे हमारी यह दोनों पट्टिया तयार हो गई है अब हम शोल्डर जोइंट करेंगे जैसे यह पहले बैक्ट साइड का पार्ट लिया है अब यह उल्टी साइड है और यह सीधी साइड सीधी साइड में हम यह इस तरह से उल्टा रखते हैं यहां पर एक और दूसरा पाट इस तरह से अब दोनों शोल्डर हम जोइंट करेंगे इसके उपर इस तरह से रखें दूसरा शोल्डर भी हम जोइंट करते हैं इस तरह से हमने यह दोनों शोल्डर जोइंट किये हैं इस तरह से हमने यह दोनों शोल्डर जोइंट करने के बाद हम इसको स्लिव जोइंट करेंगे यहाँ पे स्लिव जोइंट करते हैं पहले हम बाजू का सेंटर निकालेंगे जैसे इस तरह से इसको फोल्ड करके यहाँ पे इसका सेंटर निकालते हैं अब यह जो है तो यह आगे का पारट है तो हम इसको इस तरह से यह जो सेंटर हमने निकाला है यह शोल्डर पे आना चाहिए इस तरह से यह शोल्डर पे आना चाहिए तो आप यहाँ से भी इस तरह से जोइंट कर लो नहीं तो कम ज्यादा होती है आपके आपसे तो यह शोल्डर से भी आप जोइंट कर सकते हैं कर दो कर दो चाह चाह तो कर नजग इननननननननन जाफर से प्यादों पादर लिजए भी आप्वित में पाम्टर भी आप हम यह शोड़क आपके आपके तो कर दोड़के पा यह प्यादों प्यादोग यह जो शोल्डर है और यह जो सेंटर है ये बरबर यहां पर आना चाहिए कि अ कि अ कि अ कि अ कर देको कि इस तरह से हमने ये इत बाजू जॉइन किये हैं दूसरी बाजू भी हमें इस तरह से जॉइन करते हैं पहले हम इसको एक बार फोल्ड करके इसके उपर हम सिलाई लगाते हैं अब इसको इस तरह से हम फोल्ड करके इसको बीच में सिलाई लगाते हैं यहाँ पर हम बीच में सिलाई लगाएगी क्योंकि यह रफ सिलाई होगी यह रफ सिलाई होगी यहाँ पर हम तुर्पाई करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं कि दूसरी बाजू भी हमें इस तरह से तयार कर लेते हैं कि दोनों सब्सक्राइब कर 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 दोनों सब्स है उसका पहले हम सेंटर निकालते हैं जैसे इस तरह से यहां पर संटर निकालना आ एह इसका संटर आता है हमने यह बाक सेंट में 500 इंच के टक्स लगाये हैं है तो यह सेंडर पे हम इस तरह से कि यह जो फ्रंट सैड है तो हम niske up इसको रखते हैं कि यहां पर इसके उपर हम इस तरह से रखे ज़ो अधाता इंच का बैक सैड में जो आधा हिंच का एक्ष्रा कपड़ा होता है उसको हमें कट करना पड़ता है जैसे यहाँ पर यह जो यह सेंटर में जैसे हम फिटिंग के टिप लगाते हैं तो यह सेंटर में इस तरह से यह रखना पड़ता है और जो एक्ष्रा कपड़ा होता है यहाँ पर आदा इंज का जो एक्ष्रा जो पट्टी होती है तो यह एक्ष्ट्रा पट्टी होती है तो उसको हम यह जो हमने सेंटर निकाला है तो यह सेंटर के उपर इस तरह से रखना है और फिर यहाँ पर यहाँ परright तो यह भी आधा इंच का यह बैक साइड का आधा इंच का जो पट्टी होती है एक्ष्ट्रा आती है तो इसको हमें कट करने पड़ती है जैसे यह सेंटर से आगे यह पट्टी रखनी है और सेंटर पर यह सीला या राणी चाहिए यह इस तरह से रखी यह जो addition की सीधा इस तरह से कट करेंगे पिर यहाँ पर हम इस तरह से यहाँ पर एक सिलाई लगाते हैं सीधी साइड में दिन पर करेंगे यहाँ एक साइड यहाँ लगा बागा जिए एक से प्माम करेंगे लगाई जाँ पहाँ बार शर्ली ने प्माम अट्प्टा इसे प्माम कर दो कर दो लो लोगा कर दो कि लो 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 ऑज़ों के लोगा कर दोया लोला है कि अब इसको हम उल्टा करते हैं कि उल्टा करके यहां पे जैसे बाजू का बाजू हमारी कितनी है यानि पांच इंज हमारे बाजू है तो पांच इंज पर हम यहां पर निशान लगाते हैं यहां पर आफ लगाना है तो यहां से हमें और यहां पर नाप लेना है तो यहां से हमें सीधी सिलाई लगानी है तो दूसरी साइड में भी हम इसी तरह से पहले करते हैं जैसे यहाँ पर तो यहाँ पर हम क्या करते हैं जैसे यह सेंटर हमने निकाला था पैक साइड का तो यह इस तरह से जैसे एक्ष्ट्रा पट्टी जो है यहाँ पी इस तरह से रखे एक्ष्ट्रा रखे यह जो एक्ष्ट्रा आधा इंच की पट्टी आती है उसको हम कट करके सीधी यहाँ पे हम सिलाई लगाते हैं सीधी साइड से हम यहाँ पे एक सिलाई लगाते हैं फिर इसको उल्टा करेंगे जैसे हमने सीधी साइड में एक सिलाय लगाई है अब इसको हमने उल्टा किया है अब इसको यहाँ पर हम इसके मार्किंग करेंगे पहले हम जो बाजू है बाजू पर मार्किंग करते हैं तो बाजू है हमारी यहाँ से पांच इंच तो हम यहाँ पर पांच इंच पर एक निशान लगाते हैं हुआ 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 है चीस्ट का नाप है हमारा साधे नौव इंच तो यह जो है एक्ष्ट्रा पट्टी इसको छोड़के हम नाप लेंगे यहाँ पर यह साधे नौव इंच पर कि अब हम कमर का नाप लेते हैं कि यहाँ पर यह है कि साथ इंच यह यहाँ पर एक्ष्ट्रा पट्टी छोड़के हम इसका कमर का नाप लेते हैं तो यह आएगा साथ इंच अब यहाँ से हम सीधी सिलाई लगाते हैं दूसरी साथ में भी ऐसे नाप लेके फिर इसमें यह फिटिंग की सिलाई लगाते हैं अआज का बीधिन का लाओ लेके लाँ नापटा लेको फिर टूसरी वाँ राप लेके बार, यहाँ आएगा साथ इंच है दूसरे साइड में भी को दूसरे साइड में भी हैसे ही करते हैं जैसे यह बाजु गप लेंगे हम पाँच इंच यहां पे हम 1.5 एंच चेस्ट ऑर शाप इंच हम कमर का नाप लेदे हैं तो यहां से दूसरी साइड में भी हमी सी तरह से सिलाई लगाई है सिलके तयार हो गया है इसके उपर जेसे गले के उपर हमें यहाँ पर यहाँ पर हमें पाइपिंग लगानी है पाइपिंग लगाने के बाद ये हमारा ब्लॉज तैयार हो गया है